कोड इंडिया पाइलेट प्रुजेक्ट की शुरुआत स्कूली छात्रों को कम्प्यूटर शिक्षा देने के लिए भारत सरकार के प्रधान विज्ञानिक सलाकार कार्याने की पहरी आज पूरी दुनिया में कम्प्यूटर और डेटा की उप्योगिता देखने को मिल रही है यही वज़य है कि भारत सरकार ने भी डिजिटल इंडिया का नारा दिया इसी कड़ी में भारत सरकार के प्रधान विज्ञानिक सलाकार कार्याले ने कोड इंडिया नाम से एक पहल की है जिसके तहट स्कूली बच्चों को कम्प्यूटर कोडिंग और प्रोग्रामिंग आदी प्रशिक्षन दिया जाएगा पेश है ग्यान विज्ञान की ये रिपोर्ट 25 नुवंबर को दिल्ली के जवाहर नवोदे विद्याले जाफरपूर कला में पहले कोड इंडिया कारिक्रम का शुबाहरम किया गया कारिक्रम का उधगाटन भारस सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलहकार प्रोफेसर के विजय रागवन ने किया जिनके कार्याले की पहल पर इसकूली छात्रों में कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग दक्षता को बढ़हवा देने का ये कारिक्रम शुरू किया गया है विज्ञान से लेकर व्यापार तक और सरकारी कामकाश से लेकर इसकूलों तक या फिर सोशल मीडिया हर छेतर में आज कम्प्यूटर इंजन और डेटा इंधन का काम कर रहा है भावी पीडी को इसी बदलाव के लिए तयार करने का बीड़ा कोड इंडिया ने उठाया है कोड इंडिया कारकरम के शुभारम पर दो सपता की एक कारशाला शुरू की गई है जिसमें फिलहाल देज भर के जवाहर नवोदे विद्यालेों से चुन कर आए पचास विद्यार्थियों को प्रशिक्षण दिया जाएगा इस दोरान चात्रों को भारतिय विशेशग्यों के अलावा MIT और सर्न जैसी अंतरराष्टी संस्था के वैग्यानिकों से मिलने का मौका मिलेगा जवाहर नवोदे विद्यालेों में देश के ग्रामीड अंचल के प्रतिभावान चात्रों को बारवी तक की मुफ्त शिक्षा दी जाती है कटिंग एज रिसर्च जो वर्ल्ड में हो रही है जो अग्रिनी श्रेनी की जो रिसर्च हो रही है विश्व भर में उसमें से एक्सपर्ट्स इस प्रोग्राम से जुड़ रहे हैं और वो लोग सूडन से डिरेक्ली इंटराक्ट करेंगे और उनको जो उनका रिसर्च का डेटा है उसको शेर करेंगे इन स्कूडन्स के साथ और बताएंगे कि कैसे वो प्रोग्राइमिंग को अपने अपने एरियाज में यूज कर रहे हैं दिल्ली में शुरुवाती दो हफ्ते की कारिशाला की सफलता के आधार पर देश के अन्य नवोदे विद्यालेयों में भी इस कारकरम का आयोजंग किया जाएगा उमीद है कोड इंडिया देश भर के स्कूली बच्चों को अत्याधुनी कम्प्यूटर विज्ञान की बुनियादी तकनीक सीखने के अवसर प्रदान करेगी